सो हलो फ्रेंड्स एक बाफ फिर से स्वागत है आपका आपके अपनी यूटूब चैनल फिल्मी फोरेवर पर अब भाई सहाब वार टू मूवी के सैट से निकल कर मेजर कभीर यानि की रितिक रोशन का लुक वाइरल हो रहा है जो की जूनियर एंटियार के साथ है आप दोस् प्लैन में होती है और उस प्लैन में हमें रितिक रोशन का यही वाली टीशेट और यही वाली जैकेट दिखाई देती है टीशेट इनकी ब्लू कलर की है और रितिक रोशन ने ब्लैक कलर की जैकेट ली हुई है जो की सेम तु सेम वार मूवी के सीन से हूब हूँ मैच कर र कुछ वैसा ही लग रहा है कि हो सकता है फिर से कोई प्लैन वाला स्थीन हो उसमें से रितिक को कूंदना हो इसलिए मेजर कबीर ने वापिस वही वाला लुक लिया है और वो A2Z परफेक्ट वार मुवी 2019 में आई थी और अभी 5 साल कंप्लीट होने वाले हैं 5 साल बाद भी जो तो रितिक रोशन है यानि कि वार के मेजर कबीर है वो हू वा हू पहले जैसे ही लग रहे हैं कोई भी डिफ्रेंस हमें देखने को नहीं मिल रहा है अगर हम दूसरी तरफ जूनियर एंटी आर के लुक की बात करें तो सैक्स से सिर्फ उनका एक बैक का फोटो वायरल हो रह में और ब्लैक कलर के जीन्स में नजर आ रहे हैं अब दोस्तों कहीं न कहीं ये डवल परफॉर्मेंस चल रही है यानि कि रितिक रोशन और जूनियर एंटी आर एक साथ शूट कर रहे हैं लेकिन इतनी बारीकी से शूट हो रहा है इस मूवी को इतना कॉंफिडेंसल रखा जा रहा है कि एक भी फोटो प्लस वीडियो लीग डाउट नहीं हो पा रही है बस जो सूटिंग के बाहर की फोटोस है जैसे रितिक रोशन का लोग है वो हमें देखने को मिला है क्योंकि मेकर्स चाहते हैं कि ये इंडिया की स्वर्ष्ट टू थाउजन करोड वाली मूवी बन जाए इसके बाद दोस्तो हिंदी लेंग्विज में ही ये कम से कम हजार करोड का कलेक्शन करें तेलवू में 500 का करें क्योंकि इसमें हमें रितिक रोशन ग्रीग गॉट जिनकी वाग मूवी ने 471 करोड का कलेक्शन किया है और उसका ये सिक्वेंस है प्लस दोस्तो एक ही मूवी में हमें देखने को मिल रहे है ग्रीग गॉट रितिक रोशन प्लस जूनियर एंटियार तो कोई भी डिरेक्टर चाहेगा कि 2000 करोड की कलेक्शन वार टू मूवी बड़े ही अराम से कर ले अब फिलाल आप बताईए इस सूटिंग में जो हमें फोटोस वीडि अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके रखिए आपके अपनी यूटूब चैनल फिल मी फॉराइवर को